इस्राइल के सेनिक हमास के आतंकियों को चुन चुन कर मार रहे हैं लेकिन इस्राइली सेना की कमांडो डॉग यूनिट भी हमास के आतंकियों पर कहर बन कर तूट पड़ी है इसराइली सेना के ये खतरनाक डॉग्स हमास के दस आतंकियों को चबा गए हैं इसके लावा इन डॉग्स ने करीब 200 इसराइली नागरिकों की जान भी बचाई है आपको बता दें कि इसराइल की सेना के पास के नाइन नाम की सेन्य डॉग्स की यूनिट है इस के-9 यूनिट में इसराइल ने खतरनाक शिकारी कुटों को भरती कर रखा है। इन सभी शिकारी कुटों को बंधकों को छुड़वाने, लोगों की जान बचाने और घर में छिपे आतंकियों को खत्म करने का श्रे जाता है। आपको बता दे कि इसराइल में इस वक्त नारो और चारली नाम के दो शिकारी कुटों की जबरदस्ट चर्चा हो रही है। सबसे पहले बात नारो की कर लेते हैं। गाजा के करीब कफर अजा इलाके में हमास के आतंकी इसराइली सेना के लिए घात लगा कर बैठे थे। लेकिन के-9 यूनिट में काम कर रहे नारो नाम के सैन्ने कुट्टे ने इसराइली सेना को आतंकियों के बारे में पहले ही वता दिया। नारो से मदद मिलते ही इसराइली सेनिकों ने आतंकियों पर अचानक हमला बोल दिया और सभी आतंकियों को मार दिया दुख की बात ये है कि इस बड़े ओपरेशन में नारो भी मारा गया इसी तरह से एक दूसरे रेस्क्यू मिशन के दौरान चारली नाम के शिकारी कुत्ते ने हमास के एक लीडर को सूंग निकाला इस लीडर का पकड़ा जना हमास के लिए एक बड़ा जटका था इसराइल की के नाइन यूनिट के दूसरे असॉल्ट डॉग भी चुन चुन कर आतंकियों को खोज निकाल रहे हैं इन सभी डॉग्स को हमास के आतंकियों की पहचान करने के लिए स्पेशल ट्रेनिंग दी गई है ये सभी डॉग्स आतंकियों को मार रहे हैं और इसराइली नागरिकों को बचा रहे हैं वैसे आपको याद होगा कि हाल ही में भारतिय सेना के असौल्ट डॉग्स भी काफी चर्चा में आये थे हाल ही में भारतिय सेना की 21 आर्मी डॉग यूनिट की असॉल्ट डॉग केंट ने जम्मू कश्मीर में आतंकियों का ठिकाना ढूंड निकाला था इसके बाद भारतिय जवानों ने सभी आतंकियों को मार दिया था आतंकियों को ढूंडने के लिए केंट सेना की टुकडी का नित्रित्व कर रही थी। इस उप्रेशन में केंट भी हमेशा के लिए चली गई। पिछले साल सेना के असॉल्ट डॉग जूम ने भी आतंकियों पर हमला बोल दिया था। जूम ने जम्मू कश्मीर में दो आतंकियों को एक घर में दबोच लिया आतंकियों ने जूम पर गोलियां दाग दी लेकिन गोली लगने के बावजूद जूम ने आतंकियों को भागने नहीं दिया आतंकी तो मारे गए लेकिन देश के लिए लड़ते लड़ते जूम ने भी जान दे दी